दोस्तों स्वागत है आप सभी का हिष्टी पॉरफाइंट के एक नए वीडियो लेक्चर में आज वीडियो लेक्चर होने वाला है यूपी पॉर्टेग्निक फोर समिस्टर इलेक्टिकल इंदिनिम का सब्जेक्ट है एडिडी फर्स्ट पूरा नाम है आपका इलेक्टिकल डिजाइं ड्राइंग इस्टिमेशन फर्स्ट न्यू सेलबस के कॉर्डिंग वीडियो बनाई जा रही है पिछले वीडियो लेक्चर में आपने टाइप साफ वायरिंग के बारे में जाना था आज की इ कर सकते हैं दो जगह से कंट्रॉल कर सकते हैं एंड आइड आयं देखते हैं भिना किसे तो मैं सबसे पहले बताना चाहूंगा कि इसमें तीनों चित्र बना कर देखेंगे सबसे पहले systematic diagram बनाएंगे देखें जैसे जैसे आगर बढ़ते जाएंगे आपका जो multi-line diagram है थोड़ा कम होता जाएगा जो जना चित्र कम होता जाएगा इस तरीके कुछ बताएंगे तो हम आपको जरूर इसका practical provide करने के कोशिस करेंगे तो सबसे पहले देखिए हमें किसी बल्ब को जराने के लिए क्या चाहिए सबसे पहले क्या चाहिए एक phase चाहिए ठीक है यह देखो phase आ गया अब देखो guys दूसरा के चाहिए हमको दूसरा चाहिए कि एक neutral मिल जा है तो देखिए हमको neutral भी मिल गया ठीक है अब देखिए हमेशा जो switch को हम लगाते है वो हमेशा phase में लगाते है इस तरीके हमारा क्या होगा एक switch हो गया इस तरीके हमारा one way switch हो गया नीचे आएंगे एक हमने यहाँ पर लगा दिया इस तरीके से ए आपका लैंट को यल से सू करते हैं तो लैंट हो गया ए आपका क्या है एए आपका वन व कन सय वन व सुच लगा टिवा टिच लुंज और अपको नॉर्मलई फेज्स से current आएगी यहां तक आके रुखी रहेगी neutral से current आएगी इसतरी बल्म से होती हुए यहां पर आके रुखी रहेगी जैसे guys हम इस switch को हम यहां पर मतностब लगा देंगे इस तरी की से हां पर 6 आदेंगे ठीक है यहां आप चिप्का देंगे तो आपका क्या होगा बलम जल जायेगा नेश्ट गाइस हापका आता है जो दुसरे नमबर पर वह आता है मल्टी लाइन disciple आइए देखते हैं दूसरा नमबर जो है ओ क्या है मल्टी लाइन Люб लाइन डाइग्राम multi line diagram आईए इसका देखते हैं तो multi line diagram कैसे बनता है तो multi line diagram बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है इस तरीके से एक phase ले लेना है यहाँ पे जाने है अब आपको यहाँ क्या करना है एक switch लगा लेना one way switch क्योंकि हम एक जिगह से control कर रहे हैं तो इस तरीके से और देख़े यह one way switch हो गया और यहाँ phase क्योंकि कर दिए यहाँ से गाईस इस तरीके से हम गया है और इस तरीके से देख़े जा करके यहाँ हमने क्या किया एक lamp लगा दिया अब इसके पाद हम neutral को लाएंगे इसके पास इसे दे देंगे यह देखिए हमारा phase हो गया यह हमारा neutral हो गया यही जो चीज लिखनी पड़ती है आप लिख दीजे यहाँ उपर 230 volt है और 50 hertz की supply आ रही है यह आपका lamp है यह आपकी क्या है one way switch है इस तरीके से आपकी one way switch होगी operate कैसे होगा phase आएगा यहाँ से supply आएगी यहाँ पे हम one way switch को press करेंगे इस तरीके supply आगे बड़ेगी lamp तक जाएगी neutral phase मिलेंगे बल्व चल जाएगा next guys आपका जो आता है तीसरा so करने का तरीका है ओ guys कौन सा है आपका single line diagram जी आँ दोस्तों single line diagram single line diagram single line diagram के मतलब से हम कैसे so करते हैं यह देखते हैं तो single line diagram के मतलब से देखो बहुत easy यह so करना जैसे देखो ऊपर वाला दीकरा वैसे बस करना है आपको सबसे पहले क्या कना इस तरीके से like किस देने है उसके बाद जो आपका switch लगती है guys switch कहा लगती है switch guys हमेशा board पर लगती है तो हम क्या करेंगे एक इस तरीके से राइल लएंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पर एक board को लगा देंगे यह देखिए इस तरीके से हमारा board लग गया यहाँ पर क्या है हमारा lamp लगा है तो हम यहाँ पे lamp लगा देंगे अब देखे इसमें हमें wire से पूरे पते होते हैं तो phase neutral यहाँ लिखते नहीं है तो देखे यहाँ से कितने wire आते हैं तो 2 wire आ रहा है तो इस तरीके से 2 कर देंगे यहाँ पे 2 wire आ रहा है तो 2 इस तरीके से कर देंगे यह हमारा lamp हो गया ठीक है और इसको हम बोल देंगे switchboard है switchboard है switchboard है यह switchboard हो गया ठीक है यह switchboard हो गया यह आपका lamp हो गया अब देखे इसमें हमें सब wire से जो पता होते हैं अगर देखो मालो 3 से अधिक तीन तेक हम तीन लाइन कीश सकते हैं लेकिन 4 आ गया तो क्या करेंगे अब जो मालो ऐसे हमारी line गई थी अगर यहाँ पर चार वायर आ रहे हैं मालो इस तरीके बोड लगा है और हमारा बल्ब जल आ है यहाँ चार अगर वायर आ रहे हैं तो इस तरीके से करके हम क्या करते हैं फोर लिखते हैं तो इस तरीके से गाईस करते हैं आपने अभी तक क्या देखा एक लेंब को एक जगह से कंट्रोल करने की तीन में थर्ड है, operate कैसे होगा हमने बता दिया, योजनाची systematic diagram की मिन्दस से, multi line diagram की मिन्दस से, and single line diagram की help से दोस्तों मैं दूसरा जो point बताने वाला हूँ वे है कि एक बल्म को बता दिता हूँ कैसे, एक बल्म को दो जगा से कैसे controlling करोगे, ठीक है, तो सबसे पहले कौन सा देखेंगे हम लोग, systematic diagram देखेंगे, तो systematic diagram में क्या होता है, सबसे पहले हम क्या करते है, एक हम फेज को ले लेते हैं, ठीक है, एक हमने फेज को ले लिया, just guys, उसके बाद आपको एक इस तरीकेस line खीज करेंगे, आपको यहां पर set करनी है, two way switch, जी यहां दोस्तों, two way switch connect करनी है, इस तरीकेसे, two way switch में क्या होता है, एक तरफ पूरली connected होता है, और एक तरफ dot रहेगा, चाहा इधर connect करतो, इधर dot करतो, वो आपके उपर depend है, next guys, आपका क्या है, एक और ह कुछ हम connect करेंगे इस तरीकेसे, और देखो यह आपके जो ओंगे कुछ इस तरीकेस connected रहेंगे, ठीक है, अब देखो यहां पर एक बल्म लगाओगे, लेंप बल्म लगाओगे और इस तरीकेस हो जाएगा, यहां से आपको neutral मिल जाएगा, ठीक है, इस तरीकेस हो गया, 30V और 50H हम लिखके यहां दिखा देते हैं, फिर जारा है, अब देखोग़ यह लैम्प हो गया, यह लैम्प हो गया यल, और इसको बता दो कि यह भाई two-way switch है, कौन से switch है, two-way switch है, two-way switch है, अब देखोग़ two-way switch operate कैसे होती है, देखो, सबसे पहले आपकी जो supply आएगी न, अब देखो, यहां से आगई तो इस समय अगर देखें, तो बल्ब जला है कि नहीं आई यह दिखते हैं, तो यहां से guys supply आएगी देखो, यहां से आगई, ठीक है, यहां से आने के बाद guys supply आपकी यहां connect है, तो यहां से डारेक्ट यहां तका जाएगी, लेकिन guys आप ध्यान देना, यहां पर तो connect है इसलिए बल्ब की पास नहीं आएगी, और neutral तो यहां तका आ रहाता, लेकिन बल्ब नहीं जलेगा, हम लोग आगे बढ़ते हैं, अब बल्ब जलाने के लिए क्या करेंगे, अब हम किसी भी एक स्विच को हम प्रेस करते हैं और हमारा बल्ब जल जल जाएगा, आईगे देखते हैं कैसे, माल लिजी इस स्विच को हमने क्या किया कि इधर प्रेस कर दिया, और इधर हमने डॉट डॉट ले लिए, मालो इधर हमने प्रेस कर लिया इधर डॉट डॉट होगा इधर हमने प्रेस कर दिया आपकी supply आएगी यहां से यहां पर आएगा और इस तरीके से यहां पर बल्ब का फेज न्यूटरल मिलेगा बल्ब जाएगा तो आपने systematic diagram के मतर से समझ लिया कि एक बल्ब को कैसे हम controlling कर सकते हैं दो जगा से अब चलिए हम लोग देखते हैं कि multi-line diagram जी आँ दोस्तों दूसरा जो हमारी topics आती है ठीक है ओ है multi-line, multi-line diagram ठीक है multi-line diagram से क्या होते हैं इसके बारे मैं यह देखते हैं तो सबसे पहले आपको multi-line diagram बनाने से मैं पहले बता दूँ आपको 2-way switch दोस्तों चाहिए ही तो मैं क्या करूँगा देखो एक 2-way switch ले लिया यहाँ पे और एक 2-way switch ले लिया मैं यहाँ ठीक है सबसे पहले हम देखे क्या करेंगे हम यहाँ से फेज को लेंगे ठीक है देखे हम लोग फेज को लेंगे यहाँ तक और हम क्या करेंगे यहाँ तक ला करके इसके पास देदेंगे आप यहाँ पे लेकर डारेक्ट भी ला सकते है ठीक है हमने क्या किया यहाँ फेज ला दिय है ना चलिए अब बढ़ेंगे ओपर वाला उपर तो तो अब देखो एजु नीचे वाला था ना इस थी तरीके से कर लो सबा cancellation आगे बढ़ेते करें अब यहां से लिःना है एहां से लेका इस में थोड़ा सो वारिंग बता रहा हैं समझा रहा हैं यहां दीजिएगा इस तरीके कहले नया और यहाँ पर आ जाएंगे और यह देखो लैंप लग गया यह आपकी क्या है टू एसस दोनों हो गई यह आपका न्यूट्रल हो गया दो सो थार्टी बोल्ट फिफ्टी हर्ज यहां से मिल गया इस तरीके से लेकिन अभी टू एसस में हमने बता है कि एक सिरा उसका कोई कॉन्टैक में रहता है आप किसी से किसी को भी मिला सकते हैं लेकिन बल्ब कोई कहेगा जला कर दिखाओ तो आपको उसको दिखाना पड़ेगा तो मैं क्या करता हूँ इस वाले सिरा को इससे चिपका देता हूँ ठीक है इससे एक तो खुला रहेगा इगा इधर नहीं यहां से कनेक्टेड इसके पास नहीं आ रहा है तो यहां से जा रहा है वाई सप्लाई इधर जा रही है यह देखो यहां पर हमारी सप्लाई इसके पास आई इसके पास यहां गई यहां से आपके हो करके बल्ब के पास पहुच गया फेज आपके पहुच गया बल्ब के पा इस तरीके से और यहां पर आती है और यहीं पर सटे हैं तो देखो यहीं पर आके सप्लाई रूँच जाती है आगे नहीं बल जलता ठीक अब देखो मालों अगर ऐसे ही है इसको हमें हटाना है तो मैं क्या करूंगा यहां से लाओंगा इस तरीके से आपकी सप्लाई आएगी single line diagram ठीक है single line diagrams जो है इसके बारे हम लोग देख लेते है गाझ है single line diagram किस थरीकेस होगा यह देखो इस थरीकेस हो जाएगा 2 switch लगी है यानि 2 board लग जाएंगे तो हम क्या करेंगे यह इस तरीकेस देखो आपके क्या जाएंगे 2 board हो जाएंगे आप यहां पर यह वाला लीख सकते है, 230 volts और 50 hertz लीख सकते हैं, अब देखे मैं आपको बता दू कि wires कितने आ रहे हैं, इसमें वारे में पता होते हैं, कितने तार आ रहे हैं, तो यहां पर देखिए, 1, 2, 3 wires है, तो आप 1, 2, 3 line खिज़ देंगे, यहां पर कितने थे, 2 थे तो दो आइस आ रहे हैं तो आपको पता चल गया कि इसमें कितने वारा हैं आप यहां पे लिख सकते हैं यह आपके यलो जाएंगे और यह दोनों जो है गाईस यह जोनों को क्या बोलते हैं स्विच बोर्ड आप पूरा नाम निक देंगे स्विच बोर्ड आपका है ठीक है देखे मैंने कहा ना कि इसको सीडी के वायरिंग के नाम से भी जाते हैं जैसे मैं आपको एक नजर में समझा दूँ कोई ब्यक्ति आया यहां से और इस बटन को पूस किया बल्ब जल गया माल हो जाएगे उसी तरीके से गाईस आपका क्या होगा कि एक बार आफ हो गया अब मालों यह उपर से आएगा यहां पूस कर बटन को प्रेश कर देगा तो आपका बल्ब फिर जल जाएगा मालों ऑगर यह नहीं आया यहां से कोई आया यह दबा देगा बटन को तब भी जल सबसे पहले हम आपको एक और चीज़ बताते हैं तो तीसरा हमारा टॉपिक है वन लैप कंट्रोल फ्राम मोर देन टू प्लेसे आये देखते हैं कि जो आपका एक लैम था उसको कई जगहों से कैसे कंट्रोलिंग कर सकते हैं यानि मोर देन ठीक है थ्री प्लेसे उससे अधिक टू प्लेसे आज तु से अधिक से योजनाचित के मदश से तो सबसे पहले हम लोग योजनाचित सो करते हैं उसको बोलते हैं तो systematic इस तरीके देखो मैं connection में बता दूं इस तरीके कहीं इधर यह जो आपकी कुणजी है एक तरफ तो लगी रहेगी और एक तरफ dotted फॉर्म में तो यहां पर क्या होगा एक yeah इस तरीके से आपकी जो दूसरी सि Eugene होगा और इस तरीके से कोई Branch रहे गा मालो यह वाला कोई निक्कत वाली बात नहीं कर सकते हो व बल्ब जलाने की बात आएगी तो वहाँ पे आपको समझाना होगा किसी को अगर कोई push the bulb कैसे जलेगा तो आपको उसको बताना होगा इस तरीके से यहाँ पे आप क्या लिखते थे 230 बोल्ट और 50 हर्थ लिखते हैं लेकिन मैं एक चीज़ और बता दू यह सब चीज़े जो आप पेपर में बनाएंगे pencil से बना आया नहीं देखे सबसे पहले supply आएगी इस तरीके से यहाँ पे जाएगे इस तरीके साते हुई यहाँ पर आजाएगी इढल आएगी यहां पर यहां पे और इस तरीके से यहां पर जाएगी, तो आपका क्या, यहां पर देखें, डाट फॉर्म है, बल्ब नहीं जलेगा, तो इस तरीके स गाइस, कंट्रोलिंग कर सकते हैं, दो जगा से, उसके बाद, गाइस, इंटरमेडियेट स्विच्च जो होती है, उससे भी हम चेंज करके, हम चेंज करके क्या कर सकते हैं, हम इसको बदल सकते हैं, कंट्रोलिंग करते हैं, अब देखें, जो हमारा यहां पर टू नंबर आता है, तू नंबर क्या आता है, वह है मल्टी लाइन डायग्राम, ठीक है, multi-line diagram देखते हैं तो multi-line diagram कैसे बनाएंगे guys सबसे पहले आपको क्या करने हैं एक 2-way switch लगा देने हैं इस तरीके से एक उसके बाद इसके लिए लेने हैं एक आपको intermediate switch के लिए लेने हैं उसके बाद then 2-way switch लगा लेने हैं तो 2-way switch चली मैं लगा देता हूँ यहां पर इस तरीके से होगा 2-way switch और intermediate switch तो इस तरीके से होता है और इसको 2-way switch बनाएंगे इस तरीके से तो आप इसको किसी तरीके से कर सकते हैं कोई दिक्कत अली बात नहीं ठीक इससे उठाएंगे फिल ले जाओ भाई और इस जो नीचे वाले महाँ साखते हैं इनसे मिला दो ठीक है इसको सीरेस बनाना पेल से इतना कर लेना है और इस सुच में क्या होता है इस तरीके से होता है अब फिर से वही काम कि उपर वाले से उठाओ उपर वाले को मिला दो मतलब इस वाले को उठाओ ऐसे ले जाओ और यहां से ले करके आओ इस उपर वाले को मिला दो ठीक है और नीचे वाला जो है ठीक है जो नीचे वाला है यहां से उठाओ इस तरीके से ले जाओ और देखो नीचे वाले को मिला दो हमने क्या किया यहां से फेजल है नीचे वाला जो दुनों था इसको हम नीचे से इसके मिला दिया जो ऊपर वाला था उसको ऊपर से मिला द और यहां पर तब यहां पर इस तरीके से हो जाएंगे इस तरीके से और इस तरीके से मतलब यहां पर इस तरीके से कल लेना और यहां आपका लैंप लगेगा और इस तरीके से आपके यहां न्यूट्रल जाएंगे यह फेज हो गया न्यूट्रल हो गया आपका 230 बोल्ट आ ग इसे पेपर में मत लिखना पूरा नाम लिखना गाईस मैं सिर्फ वैसे आपको संधाने के लिए यह क्या है टी डबलू एस है टू है यह वन है ठीक है इस तरीके से अब मैं दिखाता हूँ बल्ब इसमें कैसे जलना है सप्लाई इधर से आए कि यहां से होते हुई देखो यह नहीं जलेगा इसलिए नहीं जलेगा क्योंकि यहां पर देखो सप्लाई से कनेक्ट नहीं है हम यहां इसको प्रेस कर देंगे तो आपकर जल जाएगा चलिए दूसरी स्टिप में देखते हैं अगर मैं इसको इधर प्रेस कर दो इधर जैसे मैं प्रेस करूंगा आपकी सप तो आपका वल्वर जलने लेंगे, इससे भी कंट्रोलिंग होगी, तो इस तरीके से आप क्या करेंगे, कि one lamp जब more than controlling करेंगे, two places से अधिक के लिए, तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, इस तरीके से आप operate करा सकते हैं, चलिए मैं इसी चीज़ को आपको single line diagram के मदश से मैं दि single line diagram में देखें मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले क्या करता हूँ कि बीना कुछ किये हुए इस तरीके से एक रेखा किस देते हैं, उसके बाद देखो एक switch लगी थी, इधर देखो एक switch लगी तो एक board लग जाएगा, तो यहाँ पे मैं करूँगा क्या, एक switch board मैं इधर connect कर दूँगा, यह देखो, switch board connected हो गया, अब दूसरा क्या है कि intermediate switch के लिए एक board लग जाएगा, तो इस तरीके से हो जाएगा, देखो, इस तरीके से एक board यहाँ पर भी लग जाएगा, देन उसके बाद एक board यहाँ पर भी लग जाएगा, क्योंकि एक और two-way switch हमारे पास और लगी गई है यहाँ पर, इसके बाद यहाँ पर हमारा bulb लगा है तो इस तरीके से जाएगा, अब यहाँ पर 230 volt और 50 hertz लिखना चाहिए, लिख दीजे, एक में जरूर दिखाईएगा, उसके बाद यहाँ से कितने वार आ रहा है, दो वार आ रहा है, देखें, दो वार, यहा यहाँ पर लिख दूँगा, पता तिलेगा, चार वार है, उसके बाद देखें, यहाँ कितने वार है, एक, दो तीन वार है, यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, तो एक, दो तीन वार हो जाएंगे, यहाँ पर देखते हैं कितने वार है, एक, दो तीन वार है, और यहाँ पर yes b 2 बोल दीजिए और yes ठीक है yes b 3 बोल दीजिए switchboard 3, switchboard 2 इस तरीके से आपके 3 board लगे हुए है आप single line diagram किम्दस से दिखा सकते हैं so guys I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गए होगी यदि समझ में आ गए तो वेडियो को like करें नए हो थो माई YouTube channel को subscribe कर लिजिए ताकि future में आने वाली updates and more videos की notification आपको सबसे पहले मिल सके thank you